हमने महसूस किया वहां पर कि उस समय जब लोगों को घेरा जा रहा था, तालिबान का युद्ध देख रहे थे हम लोग टीवीओ के अंदर, जो युद्ध हमने तालिबान का देखा ना, ऐसा ही छापामारी के स्वरूप में Mewat के उन आतंकियों ने हिंदू यात्रा को खंडित किया, हिंदू यात्रा को रोका और हिंदुओं को मार, गोलियां चारों तरफ से चलाई उन्होंने। ये सोचने का विषय है कि भारत के अंदर धर्म की यात्रा करने के लिए जब भी देश के अंदर आह्वान होता है, जब भी आह्वान होता है, तो एक हिंदू संस्कृति का पालन करने वाला अपने आराध्य को कैसे जल अर्पण करेगा, कैसे उसकी पूजा पद्धति को करेगा, उस विचार को सोचकर यात्रा में जाता है। शस्त्र लेके नहीं कोई भी जाता। जब हिंदुओं की यात्रा होती है या यात्राओं की घोषणाएं होती हैं, दूसरी तरफ एक समुदाय उस यात्रा को भंग करने के लिए, उस यात्रा को रोकने के लिए, उस यात्रा पर अपने मजहबी जो उनके विचार हैं उसको रोकने के लिए हर संभव प्रयास करने लगता है। यह क्यों होता है? अगर देश में संविधान है, देख रहे हैं भारत के अंदर संविधान है, संविधान की बड़ी बड़ी बातें हैं, कानून है, कानून की बड़ी बड़ी बातें हैं। देश के अंदर एक नई संसद भवन बनाई जाती है कानून को बनाने के लिए, लेकिन हम एक तरफ देखते हैं कि दिल्ली से बिल्कुल नज़दीक Mewat क्षेत्र है। Mewat और Mewat के लोगों से मैं एक बात और कहना चाहता हूँ कि जो तुमने किया है वो भुलाने योग्य तो है नहीं, और हम भूल जाएं ऐसा हमारा रक्त भी नहीं है, और अपनी पीढ़ी को भूलने भी नहीं देंगे। देखिए, माननीय मुख्यमंत्री ManoharLalKhattar जी से मैं एक बात कहना चाहता हूं कि आपका Mewat का प्रशासन फेल हो गया, और वो फेलियर हजारों लाखों यात्रियों को जान की जोखिम में डाल गया। पाँच घंटे तक, पाँच घंटे तक हम लोग प्रत्यक्ष हैं वहाँ के, हम लोगों ने फेस किया, वहाँ पे सैकड़ों लोगों की जान बचाने का भी हम लोगों ने काम किया, लेकिन हम लोग प्रत्यक्ष हैं कि पुलिस के सामने जब लोग मदद के लिए जा रहे थे तो पुलिस भी लाचार होकर उनकी ओर सिर्फ देख रही थी और बिना शब्दों के कह रही थी कि भाग जाओ या फिर हमें भी बचा लो। ऐसा उन पुलिस के चेहरों में भी था। Mewat आज हिंदुस्तान के अंदर मैं एक बात कहूँगा कि हिंदुओं, तुम लोग हो सकता है कि मुझे सुन रहे हो और Mewat को देख रहे हो, यह केवल Mewat में उपस्थित ब्रजमंडल की यात्रा में उपस्थित केवल हिंदुओं के ऊपर हमला नहीं था, यह संपूर्ण भारत के हिंदुओं की आस्था पर हमला हुआ है। यह उसी प्रकार हुआ है जिस प्रकार अमरनाथ यात्रा में हमले हुए होते थे।
Mewat कोई छोटी घटना नहीं हो सकती है। Mewat एक सोची समझी साजिश है। Mewat एक आतंकी हमला है। Mewat आतंकियों का केंद्र बन चुका है। जिस देश के अंदर संविधान की बात हो, जिस देश के अंदर भारत के लोग संविधान पर विश्वास करते हो और जीने के लिए संविधान के आधार मूल्यों पर अपने जीवन को चला रहे हो, क्या भारत के अंदर संविधान को मानने का कार्य सिर्फ एक हिंदू करेगा? उस समय भी करेगा जिस समय आत्मरक्षा का अधिकार हिंदुओं के पास होता है। किस लिए? कि जब सरकारों का तंत्र खत्म हो जाए, सरकारें विफल हो जाएं, तो हमारे संविधान में भी लिखा हुआ है कि अपने परिवार और अपनी जान की रक्षा के लिए आप सामने वाले को उसकी क्रिया की प्रतिक्रिया दो, वही आत्मरक्षा कहलाती है। लेकिन आज मैं आपके माध्यम से एक बात कह रहा हूं, देश के हिंदुओं ने अभी एक बात बोली कि गंगा और जमुना की तहजीब, कोई तहजीब नहीं है, ये केवल जुमला है।
जैसे आपने
गंगा भी हमारी, जमुना भी हमारी। और देश के अंदर अगर ये आतंकी Mewat के ऊपर सरकारें अगर कार्रवाई नहीं करती हैं, तो मैं आज एक बात कह रहा हूं कि देश के अंदर अगर मेरे परिवार के ऊपर गलत नज़र किसी ने रखी, मेरी धर्म और मेरी भावनाओं को आहत किया, तो मैं हाथ जोड़कर उस न्यायाधीश से भी कहता हूं जो वो एक वीडियो को संज्ञान में लेकर सरकार को आदेश देते हैं मेघालय के लिए, चीफ जस्टिस जी, ये हिंदू आपके आगे हाथ जोड़ रहा है और कह रहा है कि संज्ञान आपको Mewat में भी लेना चाहिए, कहना चाहिए आपको भी उसी प्रकार जिस प्रकार मेघालय के लिए आपने कहा, मणिपुर के लिए कहा, उसी प्रकार आप Mewat के लिए भी कह दो। कह दो कि सरकार कार्रवाई नहीं करेगी तो भारत का सुप्रीम कोर्ट कार्रवाई करेगा, और अगर नहीं कह सकते तो भारत का हिंदू कह रहा है कि अपने परिवार और अपनी भावनाओं को धर्म की रक्षा के लिए अब हम शस्त्र भी उठाएंगे। सरकारें लाइसेंस दे सकती हैं तो दे दें हिंदुओं को, नहीं तो हम अपने देवी देवताओं के शस्त्रों को केवल उनके हाथों में तस्वीर रूप में पूजना अब बंद कर देंगे, हम उठाएंगे। सरकार जिम्मेदारी ले कि ऐसी दुर्भाग्यपूर्ण जो घटना Mewat के अंदर हुई है, उस Mewat के अंदर उस यात्रा को दोबारा सम्मान के साथ जल अभिषेक कराया जाए। मैं कहना चाहता हूं, सैकड़ों हजारों शिव भक्तों ने जल अभिषेक नहीं किया, यात्रा को रोक दिया गया। क्या भारत के अंदर Mewat की यात्रा रुक गई? यानी भारत के अंदर आज लोकतंत्र Mewat के अंदर खत्म, हत्या हो गई। कहां गए वो बुद्धिजीवी जो बड़ी-बड़ी बातें करते थे, लोकतंत्र खतरे में है? कहां चले गए जब नल्लड़ महादेव मंदिर में हजारों की संख्या में महिलाएं कैद थीं और बाहर से गो-, गोलीबारी चल रही थी? कहां चले गए ये लोग? आज पीड़ा है। और एक बात कहते हैं सरकारों से कि जल अभिषेक सम्मान के साथ करवा दीजिए, नहीं तो अब हिंदू अपनी धार्मिक आस्थाओं के साथ खिलवाड़ नहीं बर्दाश्त करेगा। जवाब देंगे, प्रचंड देंगे।
वहाँ के लोग तो ये कह रहे हैं कि ये जो जाट हैं, अलग-अलग समुदाय के लोग हैं, वो कह रहे हैं कि इस मामले में हम सामने नहीं हैं, हम साथ नहीं हैं, हम ये एक अलग तरीके की प्रक्रिया चलाई जा रही है, इसमें हम साथ देने वाले नहीं हैं।
देखिए, जो आज के वर्तमान muslim हैं वो कल का कायर हिंदू था, वही है जो सनातन को छोड़कर इस्लाम को स्वीकार कर कर आज हिंदुत्व को खत्म करने का कार्य कर रहे हैं। ये वही कायर हिंदू हैं। और मैं आज के हिंदुओं से कह रहा हूं, अगर तुम आज नहीं बोले तो आने वाला मुसलमान तुम हो, ये निश्चित है, क्योंकि उनका एजेंडा वही चलेगा। हम ना तो सेकुलर हैं, अपने धर्म के लिए लड़ेंगे और कट्टरता से लड़ेंगे, क्योंकि अब ये भाई भाई हमें नहीं समझ में आई सरकार की ऐसी कोई भी नीति, क्योंकि हमारा एक ही भाई, केवल हिंदू, हिंदू का भाई, और उसके अलावा कोई नहीं है हमारा भाई। हमने देख लिया वहाँ छोटे-छोटे बच्चों के ऊपर हमले हुए थे, हमने देख लिया हमारी बहनों पर, बूढ़ी माताओं पर, बुजुर्गों पे हमले हुए थे। हमने सब कुछ अपनी आंखों से देखा है, हम नहीं भूलेंगे और ना भूलने देंगे। और सरकारों को भी सोचना चाहिए। ManoharLalKhattar जी ने एक बात बोली थी, मैं कहना चाहता हूं मुख्यमंत्री जी, आपने बड़े आसानी से कुछ शब्द बोले, पीड़ा हुआ हमें, मैं यहाँ उसका एक जवाब देना चाहता हूं आपके माध्यम से। आपने कहा कि प्रदेश की पुलिस पूरे प्रदेश की जनता की सुरक्षा नहीं कर सकती, लेकिन एक बात कहना चाहता हूं कि जब आप लोगों को राजनीति के अंदर मुख्यमंत्री के लिए चुनाव कराना होता है तो आप एक एक व्यक्ति तक पहुंचकर उसका वोट प्राप्त करने का जो कार्य करते हैं ना, उसी प्रकार उस एक एक वोट देने वाले की सुरक्षा देने की जिम्मेदारी भी सरकारों की है। ये कहकर पल्ला नहीं झाड़ सकते कि हम समस्त पूरे प्रदेश के लोगों को सुरक्षा नहीं दे सकते, ये कहना अनुचित होगा। सबका साथ, सबका विश्वास और विकास कहने वालों, सबको सुरक्षा देना भी तुम्हारा काम है। यही लोकतंत्र है। अगर नहीं इस लोकतंत्र में सुरक्षा दे पाओगे तो फिर भारत के अंदर एक सबसे बड़ी आबादी सनातनियों की है, और फिर वो भी एक भीड़ तंत्र दिखा सकता है उन जाहिल तंत्र वालों की तरह जो बार-बार भीड़ तंत्र दिखाते हैं और पत्थर फेंकते हैं। भारत का हिंदू भी फिर दिखाना जानता है, क्योंकि हम नामर्द नहीं हैं, ना ही नपुंसक हैं। बच्चों और बूढ़ों पे और माताओं पे हमला करने वालों, ललकार देकर बुलाओ, जिस मैदान में बोलोगे, जिस Mewat की धरती पे बोलोगे, वहां घुस के बताएंगे तुमको कि क्या होता है। अरे कायरो, बुजदिलो, बच्चों पे तुमने हमला किया है, बच्चों पर, बूढ़ों पर, माताओं पर घेर कर। कुत्तों, अगर शेर के बच्चे हो ना तो बुलाओ, हम भी आने को तैयार हैं।
यही बात तो है, यही बात है। उस Shobha Yatra में जाने से पहले एक फेसबुक पोस्ट आ जाता है, उसके बाद वो कहते हैं कि लोग यहीं से दंगा भड़का है।
देखिए।